अब की बार भाजपा की सरकार हो जाएगी तड़ी पार, चुके जनता और जनता के लिए कोई काम नहीं किया है, और नरेंद मोदी जी ये 400 पार का परसेप्शन खड़ा करना चाह रहे हैं, चुके इंटर्नल सर्वे, इंटर्नल रिपोर्ट में भारतिय इंता पार्टी RSS को पता चल चुका है कि हम सत्ता में वापस नहीं आने जा रहे हैं, महिलाओं के लिए 500 रुपे में गैस सिलेंडर और बिहार में 200 इनुट तक बिजली फ्री देने का जो हमारा वचन है, उसको हमने असपश टूप से 24 वचनों के साथ सामिल किया है, मोदी तो हड़ चुके हैं मुद्दो के अधार पर अब देश की जनता, देश के लोग, देश का आम अवाम, देश का नौजवान, जो परिवर्तन कारी राजनिती के तरफ बढ़ रहा है, और जो परिवर्तन की बैयार दिख रही है, उसके बाद से आप देख रहे हैं, मोदी से ले करके, आपको अमि लाख लोगों को सत्रा महीने के कार्थकाल में नौकरियां दे करके, असपश्ट रूप से बता दिया, कि हमारा जो करने के परती संकल्प है, नौजवानों के चेहरे पर जो मुस्कुराहट लाने का हमारा सोच है, जो हम नौजवानों को बेतर भविस बनाने के परती आगे बढ़ रहे हैं, उस दिसा में हम काम करना चाहते हैं और काम कर रहे हैं, एंडिये के लोगों को वी पता है, कि हमने नौकरिया रोजगार नहीं दिया, ते में बीच नफ्रत पहलाने का काम किया, नौजवानों को भटकाओ कि दिसा में धरम भरम की राजनित में फशा करके रख़ा हर साल दो कोड़ोर नौकरीय रोज़गार देने की बाद 2014 में नरेन मोदी जी ने की थी 10 साल हो गया 20 कोड़ोर नौकरीय रोज़गार मिलना चाहिए था इन्हों ने दिया योजना लाने का काम किया है 15 पंदरा अगस्त को वे रोजगारों को आजादी के नाम से योजना शुरू करने जा रहे हैं अज़ाज एमर जी तेश्वी यादों के परिवर्टन पत्र ने कुछी मिन्तों में भौकाल मचा दिया है नवजवानों को भटकाओ की दिसा में धरम भरम की राजनीत में फसा करके रखा हर साल दो कोड़ों नौकरी या रोजगार देने की बात 2014 में नरेंद मोदी जी ने की थी दस साल हो गया बीस कोड़ों नौकरी या रोजगार मिलना चाहिए था इन्होंने दिया है सात लाग बाइस दार तीमसुगारा ऑन रेकाओड भारत सरकार के आकड़े के अनुसार इन्होंने अग्री वीर योजना ला करके नौजवानों को चार सालों में विरुज़गार बनाने का एक निया एक्षिन प्लान तैयार किया और जिस तरह से महिलाओं पर अत्याचार की घटनाओं में भिर्धी हुई महिलाओं के साथ इनका कोई बेहतर वेवहर नहीं है हमने महिलाओं के लिए एक लाक रुपे वार्सिक योजना ला तक बिजली फ्री देने का जो हमारा वचन है उसको हमने असपस टूप से 24 वचनों के साथ सामिल किया है और ये 24 वचन जनता और जनता के हितों के लिए जनता के मुद्दे पर है जनता के सवालों पर भारतियनता पार्टी या एंडिये के लोग ना पहले टिके है ना आगे ट करनी है जबकि तेजस्वी जी ने पांच लाख लोगों को 17 महीने के कार्थकाल में नौकरियां दे करके असपस टूप से बता दिया कि हमारा जो करने के परति संकल्प है नौजवानों के चेहरे पर जो मुस्कुराहट लाने का हमारा सोच है जो हम नौजवानों के बहतर भ जनता के लिए जनता के मुद्दे पर नौजवानों के सवाल पर किसी तरह का समझारता नहीं करेंगा मत्या कर लिया कि मोधी को हड़ाना है देखे मोधी तो हड़ चुके हैं मुद्दो के अधार पर अब देश की जंता देश के लोग देश का आम अवाम देश का नोजवान जो परिवर्तन कारी राईनिती के तरफ बढ़ रहा है और जो परिवर्तन की बैयार दिख रही है उसक से उनको अपनी भासा पर नियंत्र नहीं प्रा पा रहा है यह फ्रेस्टेशन बता रहा है कि उनको पता चल चुका है कि जंता और जंता की उमीदों पर हम खड़े नहीं उत्रे हैं इसलिए जंता हमको सत्ता से बेदखल करने के लिए तैयार बैठी हुए अब की बार चार्टा पार का नारा दिया जा रहा है खुद मोदी जी इस बात को कह रहे हैं और तमाम निता भी कह रहे हैं तो क्या लगता है कि कितनी सीटे आएंगी बाट को देखिए अब की बार भाजपा की सरकार हो जाएगी तड़ी पार चुक्टे जंता और जंता के लिए कोई काम नहीं किया है और नरेंद मोदी जी ये 400 पार का परसेप्शन खड़ा करना चाह रहे हैं चुक्टे इंटर्नल सर्वे इंटर्नल रिपोर्ट में भारतिय इंता पार्टी आरेसस को पता चल चुका है कि हम सत्ता में वापस नहीं आने जा रहे हैं इसलिए ये बना करके अपने आपको बनाए रखना चाहते हैं चार जुन तक चार जुन के बाद ये कहीं नहीं नजर आएंगे नजर आएगा देश और देश की जनता का मुद्दा और देश के लोग